Good morning dear student. Today we will start our 13 chapter Why do we fall ill? हम बीमार क्यों होते हैं? स्टार्ट करते हैं एक्टिविटी फर्स्ट के साथ। We have all heard of the earthquake in Latur, Bhuj, Kashmir etcetera और the cyclones that lost the coastal region. हमने अर्थक्वेक के बारे में सुना है जो लातूर, भुज और कश्मीर ऐसी जगहों में आए थे, या फिर आए दिन हम देख देखते हैं कि हम समाचारों में भी सुनते हैं, आज दिल्ली में या आज नेपाल में, पिथौरागढ़ में क्या आया, आज अर्थक्वेक आया। और ऐसे ही हम टीवी वगैरह में देखते हैं कि कोस्टल रीजन में क्या चलते हैं, साइक्लोन्स चलते हैं, तेज़ हवा के पानी वाली हवा क्या होती है, लगातार बहते रहती है कोस्टल एरियाज़ में। Think of as many different way as possible in which people health would be affected. तो ऐसे ही अलग अलग वेज के बारे में आपको क्या करना है, सोचना है जहाँ पर पीपल की health में अफेक्ट पड़ता है। By such a disaster if it look took place in our neighbourhood, और ऐसा ही कोई डिजास्टर अगर हमारे नाइबरहुड में आता है तो उससे पीपल की health पे क्या अफेक्ट पड़ेगा। How many of these way we can think of are event that would occur when the when the disaster is actually happening. तो जब डिजास्टर हो रहा होगा तो उस टाइम पर आपके दिमाग में कौन-कौन से इवेंट आएंगे, या उस टाइम पर जो इवेंट उस वहाँ की लोकल गवर्नमेंट या फिर जो उस कंट्री का गवर्नेंस है या जो वहाँ के लोकल के एरियाज हैं वो कौन-कौन से इवेंट को करेंगे डिजास्टर के टाइम पे, क्या-क्या उनकी स्ट्रेटजीज रहेंगी। How many of these health related event would happen long after the actual disaster but would still be because of the disaster. और इस डिजास्टर के काफ़ी समय बाद कौन-कौन से इवेंट्स चल रहे होंगे उस टाइम पे उस डिजास्टर की वजह से। Why do one effect of health fall into the first group and why would another fall into the second group. तो इन दोनों तरीकों से, यानी कि डिजास्टर के टाइम पे कौन-कौन से इवेंट चल रहे होंगे, कौन-कौन से वर्क चलेंगे, ये एक अलग ग्रुप में आएगा। और डिजास्टर के काफ़ी समय बाद जो अफेक्ट पड़ा है डिजास्टर का, उसके लिए कौन-कौन से इवेंट या प्रोग्राम चलेंगे, ये अलग ग्रुप में क्यों आया, इसके बारे में आपने सोचना है। <clears throat> When we do the exercise, the release that health and disease in human communities are very complex issue With many interconnected cases. हम देखते हैं जब भी हम क्या करते हैं, हम health और डिजीज़ की बात करते हैं ह्यूमन कम्युनिटीज़ के अंदर, तो हम जानते हैं ये क्या है, एक काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लेक्स इश्यू है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर क्या है, बहुत सारे इंटरकनेक्टेड कॉजेज़ हैं जिनकी वजह से health और डिजीज़ दोनों पे अफेक्ट पड़ते हैं। We also realize that the idea of what health and disease mean are themselves very complicated. तो हम जनरली अपनी डेली लाइफ में डिजीज़ और health को क्या करते हैं, आ, एक कॉमन वे में हम बोलते हैं कि जो पर्सन डिजीज़ फ्री है वो क्या है, वो health है। बट क्या रियल में वो हेल्थी है? When we ask what cause disease and how we prevent them, we have to begin by asking what these notations means. जब हम इस बात के बारे में जानने की कोशिश करेंगे कि किस वजह से डिजीज़ होती है और हमें उनसे बचने के लिए क्या-क्या करना चाहिए, तो हम क्या कर रहे हैं, हम इसके रियल मीनिंग को यानी कि डिजीज़ की या फिर health के हम रियल मीनिंग में जा रहे हैं। मतलब कि हम समझने की कोशिश कर रहे हैं कि आखिर डिजीज़ क्या है, health क्या है, किस वजह से डिजीज़ होती है और आ, कैसे हम डिजीज़ से बच सकते हैं। तो ये क्या है, हम जान रहे हैं कि हमारी जो health है उस पर किसी चीज़ का अफेक्ट पड़ रहा है। अगर हम पे कोई डिजीज़ है तो उससे हमारी health पे क्या अफेक्ट पड़ेगा। We have seen that cell are the basic unit of organism. हमने देखा है, हमने पढ़ा है कि जो सेल होती है वो क्या होती है, वो बेसिक यूनिट होती है किसी भी ऑर्गेनिज्म की। Cell are made of a variety of chemical substances, protein, carbohydrates, fat और लिपिड्स एंड सो ऑन। तो हम जानते हैं कि जो सेल है वो क्या बनी रहती है, different variety of chemical substance से मिलकर के बने रहती है। Cell is the dynamic place, some time or the other is always happening inside them. ये क्या है, एक डायनेमिक प्लेस है जहाँ पर लगातार कोई ना कोई प्रोसेस चलती रहती है, ठीक है। Complex reactions and repair goes on inside cells. यहाँ पर क्या चलता है, सेल के अंदर एक कॉम्प्लेक्स रिएक्शन चलती रहती है जहाँ पर डाइजेशन होता है या फिर रेस्पिरेशन होता है। उस टाइम पर क्या होता है, वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लेक्स रिएक्शन चलती हैं और इसके साथ साथ रिपेयर भी चलते रहते हैं सेल के अंदर।
New cells are being made इसके साथ साथ सेल में से क्या होती है, नई सेल्स का भी फॉर्मेशन होते रहते हैं। इन our organs और टिश्यू हमारे जो ऑर्गन्स हैं या फिर जो हमारे टिश्यू हैं they are various specialize activities going on और उनके अंदर ऑर्गन्स के अंदर और टिश्यूज़ के अंदर क्या रहता है, कोई ना कोई स्पेशलाइज्ड एक्टिविटीज़ लगातार चलती रहती है। जैसे द हार्ट इज़ बीटिंग हमारा हार्ट क्या करता है, लगातार बीट करते रहता है। द लंग्स आर ब्रीथिंग हमारे जो लंग्स हैं वो लगातार हमें ब्रीथिंग के लिए क्या करते हैं, फोर्स करते हैं। The kidney is filtering urine जो हमारी किडनी है वो हमारी यूरिन को लगातार क्या करती रहती है, फ़िल्टर करते रहती है। द ब्रेन इज़ थिंकिंग हमारा ब्रेन जो है वो लगातार सोचते रहते हैं। तो ये सारी एक्टिविटीज़ हमारे बॉडी के अंदर चलती रहती है, क्योंकि हमारी जो बॉडी है वो किसी से मिल कर के बनी है, वो सेल से मिल कर के बनी है। और सेल के अंदर क्या है, सेल एक ऐसा प्लेस है, ऐसा डायनेमिक प्लेस है जहाँ पर लगातार कोई ना कोई प्रोसेस चलते रहती है। तो सेल से मिलकर के ही टिश्यू बनते हैं और टिश्यू से मिलकर के ही ऑर्गन्स का फॉर्मेशन होता है। तो जितने भी ऑर्गन्स हैं या जितने भी टिश्यूज़ हैं उनके अंदर लगातार के चलते रहती है, कोई ना कोई प्रोसेस चलती रहती है। All these activities are interconnected और ये सारी एक्टिविटीज़ जो चलती रहती हैं सेल्स के अंदर या टिश्यू के अंदर, ऑर्गन्स के अंदर, ये सारी क्या रहती हैं, इंटरकनेक्टेड रहती हैं, आपस में जुड़े हुए रहती हैं। For example if the kidney are not filtering urine, अगर हमारी किडनी क्या करे, यूरिन को फिल्टर ना करे तो क्या होगा उसकी वजह से, पॉइजनस सब्सटेंस will accumulate. जो पॉइजनस सब्सटेंसेस हैं वो क्या होंगे, वो कलेक्ट होने लग जाएँगे कहाँ पर, किडनी के अंदर। Under such conditions the brain will not be able to think properly. तो अगर ऐसी कंडीशन आ जाएगी, पॉइजनस सब्सटेंस एक्यूमुलेट हो रहे हैं, कलेक्ट हो रहे हैं किडनी में, तो हमारा जो ब्रेन है वो क्योंकि इंटरकनेक्टेड है किडनी के साथ, तो वो प्रॉपरली वर्क नहीं करेगा। ठीक है, हम देखते हैं जैसे जिस दिन हमारा सुबह अच्छे से पेट वगैरह साफ नहीं होता है तो उस दिन हमारे दिन भर सर में दर्द रहती है। For all these interconnected activities energy and raw material are needed. तो इन सारी जो इंटरकनेक्टेड जो एक्टिविटीज़ होती हैं इनको कंप्लीट करने के लिए कुछ ना कुछ एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है और एक्टिविटीज़ को करने के लिए रॉ मटेरियल्स की भी आवश्यकता होती है। Food is necessity for cell and tissue functions और फूड क्यों ज़रूरी है? क्योंकि सेल और टिश्यू के अंदर जो फंक्शंस चल रहे हैं उसके लिए जो एनर्जी का सोर्स है वो कौन होता है? वो फूड ही होता है। Anything that prevent proper functioning of the cells and tissue will lead to be lack of a proper activity of body. तो अगर कुछ भी इनमें से अभी तक हमने जितनी भी चीज़ें पढ़ी, आ, जैसे एनर्जी, रॉ मटेरियल वगैरह, इनमें से अगर कोई भी चीज़ प्रॉपरली वर्क नहीं करेगी तो क्या कहेंगे हम, जो बॉडी है वो प्रॉपर उसके अंदर लेक है प्रॉपर एक्टिविटी का। In it is the it is in this context that we look that we will look at the notions of health and disease. तो इन सारी चीज़ों के बारे में हम इस चैप्टर के अंदर स्टडी करेंगे। Health एंड इट्स फेलियर, सबसे पहले हम जानेंगे कि क्या health है और वो फेलियर, उसका फेलियर होने से क्या मतलब है। The significance of health, health का क्या मीनिंग है। We have heard the word health used quite frequently, और हमने health वर्ड को कई बार सुना है और हम इसको फ्रीक्वेंटली यूज़ भी करते हैं। We use the observes as well, we use it ourselves as well when we say things like my grandmother's health is not good. हम जनरली अपने लिए और अपने फैमिली मेम्बर्स के लिए इस चीज़, इस वर्ड का यूज़ हम नॉर्मली करते हैं। Our teacher use it when they scold us saying that it is not healthy attitude. और हमारे टीचर्स अगर पढ़ाने में अच्छे से सक्षम ना हो या फिर उन्हें उस दिन कोई प्रॉब्लम हो तो वो क्या बोलते हैं, वो बोलते हैं this is not a healthy attitude. What does the word healthy means? तब हम हेल्थी का क्या मीनिंग लेते हैं। If we think about it we realise that it always impels the idea of well being well. अगर हम इस बारे में सोचें तो हमें पता चलेगा कि ये क्या है, ये बीइंग वेल वाली स्टेज है, जहाँ पर क्या रहना है, बिल्कुल वेल रहना है। We can think of this well being as effective functioning, या फिर हम इस वेल बीइंग को क्या बोल सकते हैं कि इफ़ेक्टिव फंक्शनिंग बॉडी के अंदर चल रही है। फॉर our grand mother, अगर हम अपने ग्रैंड मदर की बात करें, being able to go out to the market और टू विजिट नेबर्स इस वेल बीइंग। अगर हम अपनी ग्रैंड मदर के लिए बोलें, क्योंकि वो काफ़ी क्या है, ओल्ड हैं, तो वो आसपास की दुकानों में या फिर आसपास के जो आ, हमारे पड़ोसी हैं उनके घरों तक अगर वो जा पाते हैं तो हम बोलेंगे कि वो क्या है, वो बीइंग वेल है <clears throat> यानी कि वो ठीक ठाक है।
And not being able to do such things is poor health. अगर वो ऐसा नहीं कर पाते हैं, हमारे जो बुढ़े दादा दादी हैं या नाना नानी हैं, अगर वो आसपास के घरों तक भी नहीं जा पाते तो हम बोलेंगे वो उनकी जो health है वो क्या है, पुअर health है। Being interested in following the teaching in the classroom so that we can understood the word is called a healthy attitude. इसी प्रकार से इसी प्रकार से जब टीचर बोलता है कि क्लास में जो हेल्थी एटीट्यूड नहीं है, उसका मतलब ये है कि वो या तो खुद सक्षम नहीं है या फिर जो स्टूडेंट हैं वो लेक्चर को सुनने में इंटरेस्टेड नहीं है, तब उसने ऐसा बोला। Will not being interested is called the opposite. Health is therefore a state of well being well enough to function well physically, mentally and socially. तो अगर हम किसी पर्सन के लिए हेल्थी वर्ड का यूज़ कर रहे हैं तो वो पर्सन फिजिकली भी फिट होना चाहिए, उसका मेंटली भी फिट होना चाहिए, मेंटल लेवल भी फिट होना चाहिए और उसका सोशल वेलबींग यानी कि सोशल उसका रिलेशन वो भी क्या होना चाहिए, वेल होना चाहिए। कोई पर्सन अगर नॉर्मल लुकिंग है, उसका फिजिकल लुक नॉर्मल है, बट अगर वो सोशली या फिर मेंटली वो प्रिपेयर नहीं है या फिर वो सोशली वेलबींग नहीं है तो हम बोलेंगे कि वो हेल्थी पर्सन नहीं है। ठीक है, तो आज का लेक्चर यहीं पर कंप्लीट होता है। इसके आगे हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.